Hello friends, good morning. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। और यहाँ पे ना मैं बेडशीट धो ली थी तो उसको अब मैं बिछा रही हूँ बेडशीट। और बेडशीट बिछाने के बाद मैं बाकी के काम सारे करूँगी, क्योंकि धोने के लिए मैं निकाल दी थी तो ज़रूरी था बिछा लेना चाहिए। और उसके बाद में तकिया का कवर भी मैं धो ली थी, उसको भी मैं चेंज कर दी हूँ और दूसरा कवर लगा ली हूँ। यहाँ पे ना दूसरे दूसरे तकिए के कवर को मैं लगाई हूँ। तो कैसी हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। और अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मेरे वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं ना तकिए का कवर लगा ली थी, उसको अब सेट कर ले रही हूँ। तो चलिए मिलते हैं किचन में जाके। और मैं अब बनाने जा रही हूँ सूजी के gulab jamun. तो यहाँ पे कढ़ाई में गर्म होने को रख दी थी, उसमें मैं ना दूध डाल रही हूँ। ये एक लीटर एक लीटर दूध है तो इसको मैं गरम कर लूँगी। इसमें बॉईल आने तक मैं इसको पकाऊँगी। तो उसके बाद में मैं इसमें सूजी ऐड करूँगी। तो बहुत ज़्यादा तेज़ आंच में इसको नहीं पकाना है। तो मेरे दूध में बॉयल आना चालू हो गए हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सूजी। तो यहाँ पे ना मैं सूजी बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर सूजी डाल देते हैं ना तो उस वजह से क्या होता है कि दूध हो नहीं पाता है। बहुत ज़्यादा सूजी डाल देते हैं तो कहना चाहिए ना कि दूध जितना हम सूजी दूध ले रहे हैं उसका आधा से और बहुत ही कम दो सॉरी सूजी डालते हैं। तो यहाँ पे सूजी डाल के मैं इसको अच्छे से चलाऊँगी कि बहुत जल्दी फूल जाता है और बहुत ही जल्दी दूध पूरा ना सूख जाता है। सूजी इसको सोख लेता है तो ये इसको चलाते ही रहना है, हमको छोड़ देंगे ना तो नीचे से चिपक जाते हैं। तो अच्छे से पकाना है इसको चला चला के। तो ये अच्छे से पक रहे हैं मेरे सूजी हो गए हैं लगभग, अभी ठीक से नहीं हुए हैं।
तो मेरे सूजी ये देखिए ऐसे हो गए हैं, बहुत अच्छे से पक गए हैं। तो इसको हम इस स्टेज में ना गैस से उतार लेंगे। उसके बाद इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे थोड़ी देर। एकदम बहुत ठंडा नहीं करना है, थोड़ी देर ठंडा करना है। ये ठंडा हो रहे हैं, हो गए हैं तो और मैं चाशनी भी बना ले रही हूँ। चाशनी में चढ़ा दी हूँ गैस पे और इसको मैं अच्छे से मसल लूँगी अब सूजी को। तो अच्छे से इसके हाथों से मसलना है और एकदम सॉफ्ट डो तैयार कर लेना है। तो मेरे डो जो है तैयार हो गए थे तो मैं इसको चार भागों में डिवाइड कर दी थी। उसके बाद ये देखिए मैं बना ली हूँ। अब तेल गरम होने को मैं छोड़ दी थी। बहुत तेज़ आंच में नहीं तलना है, नहीं तो क्या होता है ना कि बाहर से तो ये बहुत जल्दी सिक जाते हैं, लेकिन अंदर से कच्चे रह जाते हैं। तो इसको बहुत सावधानी से चलाना रहता है, नहीं तो कलछी पड़ जाते हैं ना तो ये फूट जाते हैं। तो ये देखिए मैं जितने सूजी के gulab jamun में तलने के लिए डाली थी वो हो गए हैं। तो अब मैं इसको निकाल लूँगी और डायरेक्ट चाशनी में डाल दूँगी। चाशनी ना हल्का गर्म होनी चाहिए। तो चाशनी की बनाने की recipe मैं शेयर की हूँ पहले भी, तो बार बार नहीं करती हूँ मैं। तो ये देखिए, ये फर्स्ट बार का मैं बना के निकाल ली हूँ। अब सेकेंड बार डाल रही हूँ। तो मैं अभी थोड़ा सा ज़्यादा डालूँगी और तेल बहुत ज़्यादा मैं नहीं ली हूँ। तो ये देखिए, और काफ़ी अच्छे बन रहे हैं। तो मेरा वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Bye, take care.